दिगरस में विद्याबार्ती इंगली स्कूल में हाली में अन्तेशालिय अभिनाव ड्रंकस्पर्धा का भव्य आईज़ूं क्या गया जिसमें विभिन्न स्कूलों के पंदा सो विद्यातियों ने हिस्सा लेकर अपनी चित्रकारिता और स्केज आर्ट के हुनर का मुजाहिर है इस बार भी स्कूल के अध्यक्षे डॉक्टर संजेबं की पहल से अभीनो भारत संगलपना के तहत आंतर शालेय अभीनो रंगस्पर्धा का आयोजन किया गया जिसमें दिग्रश शेहर और परिशर की विभिन्न स्कूलों के लगबग 1500 विद्यार्थियों ने इस स्पर् ठारी भीड की बदोलत स्कूल प्रांगन खड़ा खच भरा नज़र आया इस मौके पर आयोजित सतकार कर्यकर्म में स्कूल के अध्यक्षे डॉक्टर संजेबंग और उनके सहयोगियों ने शेहर के विभिन्न स्कूलों के चित्रकला शिक्षकों का सतकार किया इस सतकार समा इस मौके पर डॉक्टर संजय बंग ने कहा कि रेखा चित्र और चित्रकला कलात्मक अभी वेक्ति के ऐसे दो पहलू है जिसमें न सिर्फ मनोरंजन और आनंद शामिल होता है बलकि इन कलाओं में सरजन शीलता का भी वास होता है जो वेक्ति के वेक्तित्व को निखारने के सा पर भी अपने नए मुकाम पर स्थापित करता है इसलिए रेखा चित्रों चित्रकारिता का विद्ध्यार्ति जीवन में महत्व अधिक हो गया है इस क्रवैं स्कूलों के विद्ध्यार्तियोंने बड़ी संख्या में इस्स忙 लिया हाथों में पेंसिल और ब्रश ठामें ये होनहार चित्रकार अपने कलापरदर्शन में इतने वेस्ट और मगन नजर आए मानो जैसे साधकों की कोई टोली प्रभू की आराधना में लीन हो चुकी हो कुल मिला कर ये आयोजन बेहत सफल रहा पंद्रसव नन्य विद्यार्थियों और मासुम चित्रकारों को एक साथ अपनी परतिवा साधना में तलीन होता हुआ देखना अपने आप में बिहद रोचक और रोमान चक अनुभव साबित हुआ इस अनोखे आयोजन को सफल बनाने में विद्याभारती स्कूल विद्यार्थी परतिनीधी मंदल के विद्यार्थी परतिनीधी सात्रिक ठाकरे, प्रियांशु कांगे, अनुष्का राठोड, स्नेहल काडे, मायवी खिराडे, निहारी का राठोड, लक्षमी आडे के साथ विद्याभारती स्कूल के मुख्याध्यापक हेमंत डूबे, नितिन राउत, निवरुति डोडरे, कलाशिक्षक रोहिद दूदे, अरविंद परांडे और कवीता राउत ने योगदान दिया, जल्दी इस परतियोगी ताके पुरसकारों का वित्रन किया जाएगा ऐसी ज दिगरस से जुबायर खान की रिपोर्ट